आज हम लोग बायोलॉजी के 40 एमसीक्यू क्वेश्चन करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? ऑप्शन ए है यकृत, ऑप्शन बी है आमाशय, ऑप्शन सी है लार ग्रंथि, ऑप्शन डी है थायराइड। इसका राइट आंसर है यकृत, option number A. Second question है, मनुष्य में मादा जनन अंग से किस हार्मोन का स्राव होता है? ऑप्शन ए है एस्ट्रोजन, ऑप्शन बी है प्रोजेस्टेरोन, ऑप्शन सी है रिलैक्सिन, ऑप्शन डी है सभी कथन सत्य हैं। इसका राइट आंसर है option number C relaxin. Question number third है, मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? ऑप्शन ए है सेरिबेलम, ऑप्शन बी है थायराइड, ऑप्शन सी है सेरिब्रम, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है option number C. Question number four है, शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? ऑप्शन ए है स्पाइनल कॉर्ड, ऑप्शन बी है हाइपोथैलेमस, ऑप्शन सी है थायराइड और ऑप्शन डी है पिट्यूटरी। इसका राइट आंसर है B hypothalamus. Question number five, amoeba में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? ऑप्शन ए है कुटपाद, ऑप्शन बी है कोशिका मुंह, ऑप्शन सी है सीलिया, ऑप्शन डी है गुदा द्वार। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कुटपाद द्वारा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? ऑप्शन ए है पेप्सिन, ऑप्शन बी है ट्रिप्सिन, ऑप्शन सी है काइमोट्रिप्सिन, ऑप्शन डी है टाइलिन। राइट आंसर हो जाएगा option number D. Question number seven है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मनुष्य श्वास ग्रहण करता है तथा छोड़ता है क्या कहलाता है? ऑप्शन ए है श्वसन, ऑप्शन बी है श्वासोच्छ्वास, ऑप्शन सी है निश्वसन, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी श्वासोच्छ्वासन। क्वेश्चन नंबर आठ है, ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती है? ऑप्शन ए है अमीनो अम्ल, ऑप्शन बी है ग्लूकोज, ऑप्शन सी है वसा अम्ल, ऑप्शन डी है सभी कथन सत्य हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ग्लूकोज द्वारा।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, किस अभिक्रिया द्वारा पौधे में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है? ऑप्शन नंबर ए है विसरण द्वारा, ऑप्शन बी है किण्वन द्वारा, ऑप्शन सी दहन, ऑप्शन डी है प्रकाश संश्लेषण। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए विसरण द्वारा। श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या कहलाती है? ऑप्शन ए है संश्लेषण, ऑप्शन बी है दहन, ऑप्शन सी है परिवर्तन, ऑप्शन डी है विघटन। ऑप्शन डी विघटन द्वारा। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा होता है? ऑप्शन नंबर ए है glucose, option B starch, option C protein, option D sucrose. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सुक्रोज द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? ऑप्शन ए है अस्सी बटा एक सौ बीस, ऑप्शन बी है एक सौ बीस बटा अस्सी, ऑप्शन सी है नब्बे बटा एक सौ बीस, ऑप्शन डी है एक सौ बीस बटा नब्बे। हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक सौ बीस बटा के अस्सी। मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली क्या कहलाता है? ऑप्शन ए है पायामेटर, ऑप्शन बी है एरेक्नाइड, ऑप्शन सी है ड्यूरामेटर, ऑप्शन डी है मेटर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C dura mater. Question number fourteen, मनुष्य के सूंघने की क्षमता को नियंत्रित करता है। ऑप्शन ए है ऑप्टिक पाली, ऑप्शन बी है सेरिब्रम, ऑप्शन सी है घ्राणेंद्रिय पाली, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी घ्राणेंद्रिय पाली। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र है। ऑप्शन ए है सेरिब्रम, ऑप्शन बी है थैलेमस, ऑप्शन सी है सेरिब्रम और ऑप्शन डी है स्पाइनल कॉर्ड। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Question number sixteen, hormone शब्द का नामकरण किसने किया था? ऑप्शन ए है रॉबर्ट, ऑप्शन बी है अरस्तु, ऑप्शन सी है बेलिस एवं स्टार्लिंग, ऑप्शन डी है ब्राउन पोटर। इसका राइट आंसर हो जाएगा बेलिस एवं Starling. Option number C Bellis एवं स्टार्लिंग।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, पृथक्करण का नियम किसने दिया था? ऑप्शन ए है मेंडल, ऑप्शन बी है डार्विन, ऑप्शन सी है सीरियंस, ऑप्शन डी है बेबीलोनियन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मेंडल द्वारा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? ऑप्शन ए है लैमार्क तथा टेविनेरस, ऑप्शन बी है वालमान, ऑप्शन सी है पुरकिंजे, ऑप्शन डी है अरस्तु। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लैमार्क तथा ट्रेविनेरस ने। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, जीव विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं। ऑप्शन ए है लैमार्क, ऑप्शन बी है एरियंस, ऑप्शन सी है अरस्तु और ऑप्शन डी है ट्रेविनेरस। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अरस्तु। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी, वनस्पति विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं। ऑप्शन ए है थियोफ्रेस्टस, ऑप्शन बी है पुरकिंजे, ऑप्शन सी है डार्विन, ऑप्शन डी है अरस्तु। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Theophrastus. Question number twenty one है, बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ऑप्शन नंबर ए है फ्रेंच, ऑप्शन नंबर बी है लैटिन, ऑप्शन सी है ग्रीक, ऑप्शन डी है पुर्तगाली। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ग्रीक शब्द से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है कवक, ऑप्शन बी है शैवाल, ऑप्शन सी विषाणु, ऑप्शन डी ये सभी। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी शैवाल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान के किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? ए है वर्गिकी, ऑप्शन बी है अनुवांशिकी, ऑप्शन सी है कार्यिकी, ऑप्शन डी है पारिस्थितिकी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Question number twenty four है, डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे है? ऑप्शन ए है पौधों के अध्ययन से, ऑप्शन बी है पुष्पों के अध्ययन से, ऑप्शन सी है वृक्षों के अध्ययन से और ऑप्शन डी है झाड़ियों के अध्ययन से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी झाड़ियों के अध्ययन से। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फाइव, पुष्पों का अध्ययन कहलाता है। ऑप्शन ए है एग्रोस्टोलॉजी, ऑप्शन बी है एंथोलॉजी, ऑप्शन सी है फिनोलॉजी और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एंथोलॉजी।
क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी सिक्स, वनस्पति संवर्धन से संबंधित विज्ञान की शाखा को कहते हैं। ऑप्शन ए है ओलेरीकल्चर, ऑप्शन बी है हार्टिकल्चर, ऑप्शन सी है एग्रीकल्चर और ऑप्शन डी है फ्लोरिकल्चर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B horticulture. Question number twenty seven है, स्पर्मोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन ए है परागण, ऑप्शन बी है बीज, ऑप्शन सी है पत्ती, ऑप्शन डी है फल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बीज द्वारा। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी एट, एग्रोस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन ए है घासों का, ऑप्शन बी है फसलों का, ऑप्शन सी है फलों का और ऑप्शन डी है तेल बीजों का। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए घासों का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, पीडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन ए है भूमि का, ऑप्शन बी है फलों का, ऑप्शन सी है चट्टानों का, ऑप्शन बी पौधों का। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए भूमि का। थर्टी है, पौधे को नाम देने वाले विज्ञान कहलाता है। ऑप्शन ए है नामकरण, ऑप्शन बी है वर्गीकी, ऑप्शन सी है पहचान और ऑप्शन डी है नामकरण। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नामकरण। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें कहलाती हैं। ऑप्शन ए है वायवीय मूल, ऑप्शन बी है आरोही मूल, ऑप्शन सी है स्तंभ मूल, ऑप्शन डी है वलयाकार मूल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी स्तंभ मूल। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, पेड़ में निम्नलिखित में से कौन सा हमेशा रहता है? ऑप्शन ए है पत्ती, ऑप्शन बी है जड़, ऑप्शन सी है कलिका, ऑप्शन डी है टहनियाँ। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जड़। नंबर थर्टी थ्री है, आलू का खाने योग्य भाग होता है। ऑप्शन ए है पत्ती, ऑप्शन बी है फल, ऑप्शन सी है तना, ऑप्शन डी है कलिका। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तना द्वारा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, नागफनी में प्रकाश संश्लेषी कार्य होते हैं। ऑप्शन ए है सलकंद द्वारा, ऑप्शन बी है पर्णकाय स्तंभ द्वारा, ऑप्शन सी है घनकंद द्वारा, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, option number B पर्णकाय स्तंभ द्वारा।
नंबर थर्टी फाइव है, निम्नलिखित में कौन एक तना है? ऑप्शन ए है गाजर, ऑप्शन बी है मूली, ऑप्शन सी है आलू, ऑप्शन डी है यह सभी। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी है आलू। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, आलू भूमिगत रूपांतरित तना है जिसे कहा जाता है। ऑप्शन ए है घनकंद, ऑप्शन बी है शकरकंद, ऑप्शन सी है शलकंद, ऑप्शन डी है कंद। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कंद। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा है? ऑप्शन ए है फल, ऑप्शन बी है प्रकंद, ऑप्शन सी है कंद और ऑप्शन डी है सलकंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्रकंद। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, अदरक क्या है? ऑप्शन ए है राइजोम, ऑप्शन बी है बल्ब, ऑप्शन सी है जड़ और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A rhizome. Question number है थर्टी नाइन, प्याज किसका परिवर्तित रूप है? ऑप्शन ए है जड़, ऑप्शन बी है पुष्प, ऑप्शन सी है तना और ऑप्शन डी है फल। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, लेकिन जब ऑप्शन में तना दिया है तो हम तने पर टिक कर देते हैं। Question number forty and last question, वे पौधे जिनमें कभी पुष्प नहीं बनते क्या कहलाते हैं? ऑप्शन ए है क्रिप्टोगैम्स, ऑप्शन बी है एंजियोस्पर्म, ऑप्शन सी है जिम्नोस्पर्म, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए क्रिप्टोगैम्स।